नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आपका दोस्त rohitash yadav। आज सीजे binance के ऊपर ही बात करेंगे, क्योंकि इसने कि इंडिया के बारे में थोड़ा बात गलत कह दी। और वो देखिए, आप एक ऐसे पब्लिक प्लेटफॉर्म पर हैं तो जहां आपको इस तरीके की बात नहीं करनी चाहिए। आप इतने बड़े कंट्री को आप इस तरीके से डिनाई नहीं कर सकते कि यहाँ कंडीशन फेवरेबल नहीं है। देखिए, हर एक देश के अलग कानून हैं, हर एक देश में अलग-अलग तरीके से उसको हैंडल किया जा रहा है। तो आप ये कैसे कह सकते हैं कि cryptocurrency इंडिया में जो है अभी उस लेवल पे नहीं पहुंच सकती, या वहां पर काम करने लायक हालात नहीं है, या ज़्यादा प्रोग्रेस नहीं हो सकती। शायद सीजे binance को ये नहीं पता कि यहाँ से 2022 में कितने लोगों ने cryptocurrency में एंट्री की है। मुझे लगता है शायद डाटा उसको नहीं पता है। भाई माना कि पीछे ज़्यादा जानकारी नहीं थी लोगों को, इसलिए ज़्यादा एंट्री नहीं थी, लेकिन 2021 के बुल रन के बाद तो इंडिया में इतनी ज़्यादा क्या कहते हैं एंट्री हुई है कि मैंने अपने एक पीछे वीडियो में वो सारी डिटेल दी हुई है। तो शायद सीजे binance को ये चीज़ नहीं पता, लेकिन उसकी भी कमी नहीं है। दिक्कत वो है कि वो थोड़ा सा बड़बोलापन भी है उसके अंदर, या फिर ये कहें कि गुरूर है, क्योंकि cryptocurrency में सबसे बड़ा एक्सचेंज है भाई उसके पास, सबसे ज़्यादा पैसा भी उसके पास है cryptocurrency के हिसाब से अगर देखा जाए तो। वो कहते हैं बहुत सी चीज़ें अनऑफिशियली होती हैं, कुछ ऑफिशियली होती हैं। लेकिन चलिए इस पर थोड़ा सा भी बाद में बात करेंगे, पहले लेते हैं मार्केट में और क्या चल रहा है। देखिए मार्केट में तो वही कुछ ना कुछ नेगेटिव आ ही जाता है। अभी इथेरियम का कुछ ना कुछ चल ही रहा है, वो अभी खत्म नहीं हुआ है। लेकिन जब तक ये एफटीएक्स का ना-, नाम का जो नासूर है, जब तक ये खत्म नहीं होगा तब तक देखिए कुछ ना कुछ ये उल्टा सीधा काम चलता ही रहेगा। तो रोज कोई ना कोई एक नेगेटिव न्यूज निकल के आनी ही है, और वो आ जाती है, और वहीं से मार्केट जो है नीचे आ जाता है। अब जैसे बीटीसी अभी देखिए 15,900 से 16,000 डॉलर के बीच में घूम रहा है, लेकिन यहाँ क्यों ये घूम रहा है, यहाँ क्योंकि इथेरियम का प्राइस अभी देखिए 1118 डॉलर पे है, और जो एफटीएक्स का जो हैकर है, सो कॉल्ड हैकर ही कहेंगे, लेकिन वो खुद सैम ने ही सब कुछ एडजस्ट कर रखा है, कुल मिला के अपना ही माल है वो, जो इधर उधर से काम करके अपना कर रहा है। तो एफटीएक्स का जो हैकर है उसने जो है अभी लगभग रिसेंटली 15,000 इथेरियम और जो है सेल करके बीटीसी में कन्वर्ट करे हैं, यानी वो इथेरियम में से निकल रहा है धीरे धीरे, तो वो सेल आउट भी करता जा रहा है। जैसे जैसे वो सेल करता है उसकी न्यूज मार्केट में आती है, बीटीसी कहीं ना कहीं झटका खा जाता है। तो सिर्फ अभी जो फट चल रहा है वो है इथेरियम वाला, इसका असर जो है इथेरियम का और भी प्राइस पड़ता है, दूसरे के कहीं ना कहीं ले डूबता वाली बात हो गई। अब यहां पर Solana बेचारे की कोई गलती नहीं है, लेकिन मारा हुआ है एफटीएक्स का। एफटीएक्स ने तो बहुतों को लपेट रखा है। वहीं पर जो है Solana का प्राइस अभी ग्यारह वही बारह डॉलर के आसपास चल रहा है, जो लगभग 9% नीचे है 24 आवर में।
Shiba Inu 0.5 टाइम 0863 में चला गया है, यानी कि अब ये 9 की सीरीज से भी नीचे चला गया, जो लगभग 5 से 6% प्राइस इसका नीचे जा रहा है। ठीक है, सोनम बेवफा है, ये चीज़ काफ़ी आपने सुनी होगी, काफ़ी चर्चा में भी रही, हमारे कई यूट्यूबर भाई भी इसका नाम ले रहे हैं और का नोटों पे बाकायदा लिख के सोनम बेवफा है, वही चीज़ SNM के साथ भी हुई है। कहाँ तो इसने आसमान पे सीधी कुलाच मारी और अब आ गया है आपका 1.4 डॉलर पर, यानी कि लगभग 80-85% प्राइस नीचे आ गया। जितना ऊपर चढ़ा उतना ही नीचे आ गया, यानी इतने बड़े स्केल पर मैनिपुलेशन चल रहा है, ये आपके सामने है। लेकिन यहां एक चीज सोचने वाली बात यह है, binance पर यह लिस्ट है लेकिन कोई भी किसी तरह का कमेंट नहीं है। उस बड़बोलेपन जो बोलता है सीजे binance, उसको बोलना चाहिए था यहां पर ये इतना मैनिपुलेशन कैसे हुआ भाई, सबसे बड़ा एक्सचेंज है और सबसे ज्यादा ट्रेडिंग अगर हुई होगी यहां पर तो binance पर ही हुई होगी भाई, और एक्सचेंजों पर इतना नहीं हुआ होगा जितना binance पे हुआ है। लेकिन सीजे binance यहां एक बात नहीं बोल रहा है कि इतना ज्यादा मैनिपुलेशन हुआ, क्यों हुआ, वजह क्या थी। इस बियर मार्केट में कोई इतना ज्यादा प्राइस चढ़ जाए किसी का, पॉसिबल ही नहीं है। कोई ऐसी न्यूज भी इसमें नहीं थी जिसकी वजह से यह कहा जाए कि हाँ इसका प्राइस इतना वाकई में रैली में जा सकता है, ऐसा कुछ नहीं था। केवल क्या था, मैनिपुलेशन था जो कहीं ना कहीं बड़े लोगों ने खेला और खेल के प्राइस नीचे कर दिया। जब आम लोग घुसे तब तक उन्होंने अपना काम कर लिया। तो सीजे binance इस मैटर पे बिल्कुल भी खुल के सामने नहीं आ रहा। उसने जो बकवास करी, मैं तो बकवास ही कहूंगा इंडिया के बारे में, वहां कंडीशन ऐसी नहीं है, वहां अभी crypto फले फूले, वहां टैक्स का बोझ इतना लाद दिया, क्यों और देशों में टैक्स नहीं है क्या भाई? ठीक है, इंडिया ने लगाया है वो एक अलग बात है, यहाँ के कानून है, कानून के हिसाब से उन्होंने अपना काम कर दिया, लेकिन क्या और देशों में टैक्स नहीं है क्या भाई? ठीक है, कहीं नहीं है लेकिन कहीं है, कहीं कम है, कहीं ज्यादा है, तो सबका कानून अलग है, उस हिसाब से उन्होंने काम किया। लेकिन आप नहीं ऐसा बोल सकते, आपको ये बोलने का अधिकार नहीं है। ये चीज तो देखो मुझे भी ठीक नहीं लगी। तो अब ये बोलता क्यों है, मैं इसका थोड़ा सा आपको एक उदाहरण देता हूं, और कहीं ना कहीं शायद वो कहते हैं अंदर गुरूर, वो हो सकता है भाई, कह सकते हैं। जैसे binance का ट्रेडिंग वॉल्यूम एक साल का लगभग जो रहता है वो 4621 बिलियन के आसपास रहता है। मैं इनके वॉल्यूम के हिसाब से बता रहा हूं, ऊपर लिखा भी आप ये पढ़ सकते हैं, देख रहे हैं exchange with highest trading volume year to date. तो वो ट्रेडिंग वॉल्यूम है, शायद कहीं ना कहीं उसका वो गुरूर है। binance के पास जो मैं बता रहा कि 4621 बिलियन डॉलर का एक तरह से ट्रेडिंग वॉल्यूम, अगर उसके कंपैरिजन में देखूं तो कॉइनबेस केवल 743 बिलियन डॉलर, होबी ग्लोबल का अगर देखते हैं तो 404 बिलियन डॉलर, कुकॉइन का देखते हैं अगर तो 331 बिलियन डॉलर और गेट डॉट आई ओ का 316 बिलियन डॉलर। तो भाई इसके आगे ये कहीं भी नहीं टिकते। तो इसलिए आपने देखा होगा कि इनके जो सीईओ हैं या इनके जो फाउंडर हैं, जो भी हैं, उनके इस तरीके के बयान भी नहीं आते हैं और ना ही वो इतना ज़्यादा कोई बढ़ चढ़ के ये ट्वीट वो ट्वीट ऐसा ट्वीट वैसा ट्वीट इनके सीईओ नहीं करते। लेकिन ये बड़बोला सीजे binance, इसको तो ट्वीट ट्वीट करके मार्केट की ऐसी तैसी कर दी इसने, केवल नेगेटिव ट्वीट कर करके। शायद इसीलिए कि इसको जो ये ट्रेडिंग वॉल्यूम है ना, इसके पास 4621 डॉलर, बिलियन डॉलर का, शायद ये उसका गुरूर है जो बोलने को मजबूर करता है। वरना भाई ये भी तो एक्सचेंज हैं, ये भी तो वो कुछ ना कुछ बोल सकते हैं, लेकिन ये इतना ज़्यादा कोई भी ना तो पॉजिटिव न्यूज ना ट्वीट ना नेगेटिव ट्वीट, कुछ भी नहीं करते। ठीक है, मार्केट जैसा है वैसा है, लेकिन ये कुछ ना कुछ अपना एक कहता फांस के रखता है। तो कहीं ना कहीं शायद इसका ये ट्रेडिंग वॉल्यूम इसको बड़बोलेपन में बुलवाता है। तो ये कुछ मैंने डाटा इसीलिए आपके सामने रखा कि ये जो बड़बोलापन बोलता है ना, तो शायद मार्केट में सबसे बड़ा आदमी है, इसलिए इसकी वजह से एफटीएक्स बिल्कुल खत्म हो चुका है। आपने देखा ही होगा जो हो रहा है सब सामने है। crypto डॉट कॉम ये भी लगभग आप ये मान लीजिए खतरे की घंटी इसके लिए बच गई है। क्यों? क्योंकि इसमें से इतना ज़्यादा माल निकल के सब वॉलेट्स में जा रहा है कि इसके पास ज़्यादा कुछ बचेगा ही नहीं। जब इसके पास बचेगा नहीं तो एक्सचेंज चलेगा कैसे? बात यहां पर है, देखिए मैं ये नहीं कह रहा हूं, डराने वाली बात नहीं है कि ये खत्म हो गया है, लेकिन खत्म नहीं हो गया है। आप इसका फ्लो देखिए, जो इसमें से बीटीसी, इथेरियम जो भी है, सब लोग अपना अपना ज़्यादातर या तो trust wallet में ट्रांसफर कर रहे हैं या अपने वॉलेट्स में, अपने प्राइवेट जो वॉलेट्स हैं उनके, उनमें ट्रांसफर कर रहे हैं। तो जब एक्सचेंज के पास कुछ बचेगा नहीं तो फिर वो करेगा क्या? तो कहीं ना कहीं उसके सामने भी ये दिक्कतें आएंगी। इसीलिए मैंने इस लिस्ट में इन दोनों को नहीं रखा हुआ है, एफटीएक्स और crypto डॉट कॉम मैंने अपनी लिस्ट से इसलिए बाहर करे। तो देखिए कहीं ना कहीं यहां पर सीजे binance का जो बड़बोलापन है, मैंने ये डाटा जो रखा है ये वाला केवल उसी लिए रखा है कि शायद इस चीज़ से आपको ज़्यादा अच्छी तरह समझ में आ जाए कि इसके अंदर जो है ना गुरूर है, तो वो गुरूर इसको बोलने पे मजबूर करता है। दूसरा देखिए यहाँ पर एक और, एक तरह से भाई cryptocurrency के लिए थोड़ा सा नेगेटिव भी हो जाएगा कि बाइडन साहब ने भी जो है बहुत ही एग्रेसिवली इसको बोला कि भाई रेगुलेशन सब बहुत ही जरूरी हैं, कंपलसरी हैं, यानी कि अर्जेंट वाली बात हो गई कि नहीं साहब अब तो चाहिए ही चाहिए। क्यों? इस एफटीएक्स, ये एफटीएक्स जो कोलैप्स हुआ उसकी वजह से और भी बहुत चीज़ें कोलैप्स कर रही हैं धीरे धीरे। भाई सबका धीरे धीरे नंबर आ रहा है, आप देखते जाना भाई, अलमेंडा हो गया, फिर उधर आपका जेनेसिस हो गया, तो ये क्या है, सब कड़ियां जुड़ी हुई हैं, ये सब धीरे धीरे कोलैप्स ही होंगे, देख लेना, देर सबेर यही न्यूज निकल के आएगी। तो भाई क्या है, कहीं ना कहीं ये चीज़ें अमेरिका से बहुत ज़्यादा जुड़ी हुई हैं। अब एफटीएक्स का मामला इसलिए सरकार के सामने आ गया।
तो रेगुलेशंस जल्द से जल्द आएंगे और सख्त से सख्त आएंगे। अगर ये मामला मान लीजिए रेगुलेशंस के बाद होता तो मे बी रेगुलेशंस उतने सख्त ना भी होते, लेकिन चूंकि अभी रेगुलेशंस आए नहीं है, उससे पहले ही एफ टी एक्स कोलैप्स हो गया। तो इसलिए अब आप ये भी ध्यान रखें कि रेगुलेशन जो है सख्त आएंगे। देखिए ठीक भी है, कम से कम गंद तो निकलेगा, दो एक अच्छी इंडस्ट्री बन जाएगी। तो देखिए ये था कुछ अभी तक का अपडेट। बाकी सीजे binance जो बोला है उसके मैं बिल्कुल खिलाफ हूँ, मुझे बिल्कुल भी वो चीज़ पसंद नहीं है। अगर आपको भी ऐसा लगता है तो कमेंट में ज़रूर बताइएगा, क्योंकि सीजे binance ने इंडिया के खिलाफ ये गलत बयानबाजी की है कि इंडिया में crypto के लायक माहौल नहीं है। वो देखो माना सरकारें हैं अपने अपने हिसाब से काम करती हैं, लेकिन एक देश के लिए आप ऐसा नहीं बोल सकते। अगर आपको ये बात ठीक लगती है तो कमेंट में ज़रूर बोलिएगा। मैं देखिए crypto के खिलाफ नहीं हूँ, ना ही crypto में ये कह रहा हूँ कि इंडिया में कुछ गलत हो रहा है। सरकारें हैं अपने हिसाब से काम कर रही हैं, लेकिन किसी को हम ये अधिकार नहीं देते कि आप ऐसा बोलें। वो रूल्स एंड रेगुलेशंस की बात है, वो तो जैसा कंट्री चाहेगी वैसा बनाएगी, हम उसमें कोई दखलंदाजी नहीं कर सकते। लेकिन आप पब्लिकली इस तरीके इस तरीके से बोलो कि वहाँ माहौल ऐसा नहीं है कि crypto पनप पाए या crypto में ज़्यादा कुछ हो पाए, तो वो चीज़ नहीं, हम दूसरे को ये याद नहीं देंगे बिल्कुल भी बोलने की। अगर आपको ठीक लगता है तो कमेंट में ज़रूर बताइएगा, क्या आप सीजे binance से सहमत हैं या उसके खिलाफ हैं। यहाँ पर आपको एक चीज़ और कहना चाहूँगा, crazy crypto MINTOO पर आज साढ़े सात के बाद जो वीडियो आएगा वो भी बहुत इंपॉर्टेंट होगा, उसको देखिएगा जरूर। क्यों? क्योंकि वहाँ पर भी मैं आपको cryptocurrency की पावर बताऊंगा। जैसे मैंने आपको हाल्विंग के ऊपर बताया उसी तरीके से उसमें भी कुछ डाटा सामने रखूंगा और ये बताऊंगा कि cryptocurrency में कितनी पावर है। तो आप उस वीडियो को भी जरूर देखिए शाम को साढ़े सात बजे के बाद। तो चलिए फिर मिलते हैं, नमस्कार।